राजुस्थान के मुख्यमंत्री अशोग गहलुट ने प्रदेश में कोरोना संक्रमन रोकने के लिए लागु लोगडाून से आगे की रणनीती पर काम करना शुरू कर दिया है मुख्यमंत्री अशोग गहलोट ने प्रुदेश भर के धर्मगुरूं से विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीय समबाद किया मुख्यमंत्री ने कोरोना संक्रमण के मौजूदा हालातों को देखते हुए धार्मिक स्थलों को खोलने पर सुझाब लिये जैपूर कलेक्टेट से जुड़े सभी धर्मों के धर्मगुरूं ने धार्मिक स्थलों को 30 जून तक बंद रखने का सुझाब दिया विडियो कॉन्फरेंसिंग में धर्मगुरूं ने एक राय हुकर प्रुदेश में बढ़ते कोरोना संक्रमण को लेकर चिंता जताई उन्होंने कहा कि अगर सरकार धर्मिक स्थलों को खोलने की अरुमती देती है तो धर्मिक स्थलों में लोगों की आवाजाही पर नियंतरन करना संभव नहीं है ऐसे में सरकारी गाइडलाइन की पालना भी नहीं हो सकेगी और इसलिए संक्रमण को रोकने के लिए 30 जून तक प्रुदेश के सभी धर्मिक स्थलों पर यथा सती बरकरार रखकर लोगों का प्रवेश पूरी तरह बंद रखा जाए हाला कि धर्मगुरों ने इस मसले में अंतिम फैसला मुख्य मंत्री पर छोड़ दिया धर्मगुरों ने कहा कि राज्य सरकार जो भी निर्देश जारी करेगी सब भी उसकी पालना करेंगे परिस्थितियां बनी हुई है और जैसा अभी विष्ले दो-चार दिनों में जो इस्थितियां हो करके जो लोग संक्रमन प्रसित हुए उसको देखते हुए शाहिद ये मीटिंग इसलिए आउट की गई है वीसी इसलिए आउट की गई और मैं समस्ता हूँ कि धर्मस्तल एक आस्था के विषय होते हैं जहां उनको जो लोग आते हैं उनको रेगुलेट करना उन पर डिसेप्लिन रखना उन पर अनुशाशित तरीके से उनको कैसे वो रह पाएं ये एक बहुत बड़ी आवश्यक्ता है और दूसरी बात यह भी है शोशल डिस्टेंसिंग सब जगे नहीं हो सकती उसके और दूसरी बाती है कि महां मारी अभी प्रकोप में चल रही है तो सबका एक इत्स फुजाओ था कि लौब जाओं जो मंदिरों का है और शाध्यों नेनों का शाम तक बताएंगे और आगे उस पर जो कारवई होती ह होगी अभी तक तो तीस तरफ तक का लिए वालन जो है वो कठोरता से किया जा सके इसलिए अभी इसको लोगडाउन को जो है आज थोड़ा बढ़ाना चाहिए और दूसरा चुछाओ यह दिया गया कि इसके जलेवाइस कमेटी बनाने चाहिए का लेक्टर के ने फिरुत मे ताकि अलग अलग जगा की अलग अलग मंदिरों की अलग अलग मस्जिदों की जो सिच्वेशन है वो अलग अलग है किसी जगा पर जगा ज़्यादा है किसी जगा पर कम है और अलग अलग जगा पर कहीं सरदालू भी कमाते हैं